नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super IAS पर। So Russian president Vladimir Putin ने सभी प्रोटोकॉल्स को ब्रेक करते हुए भारत के national security adviser Ajit Doval ji के साथ एक स्पेशल बैठक की है। आप लोग यहां पे देख पाएंगे, जस्ट आज से दो तीन दिन पहले की बात है, भारत के एनएसए Ajit Doval Russia के दौरे पर गए थे, जहां पर जाकर के उन्होंने अफगानिस्तान की सिचुएशन को डिस्कस किया था। लेकिन वेरी वेरी इंटरेस्टिंगली ये वहां पर मिलने तो Russia के एनएसए के साथ गए थे, लेकिन रशियन प्रेसिडेंट vladimir putin ने भी इनके साथ एक स्पेशल मीटिंग को कंडक्ट किया है। ये एक्सपर्ट्स की मानी जाए तो काफी बड़ी बात मानी जा रही है, because generally अगर आप देखते हैं तो Russia के जो प्रेसिडेंट हैं वो कभी भी किसी फॉरेन कैबिनेट मिनिस्टर के साथ भी मुलाकात नहीं करते हैं, और Ajit Doval एक कैबिनेट मिनिस्टर नहीं बल्कि एक सिक्योरिटी ऑफिशियल हैं जो कि India के एनएसए हैं। तो उनसे ये मुलाकात करनी अपने आप में काफी बड़ी बात बन जाती है और इंडियंस का ये मानना है कि ये India के लिए एक बहुत बड़ा डिप्लोमेटिक बोनस भी माना जा सकता है। बात करेंगे कि इस मुलाकात में बेसिकली क्या-क्या चीजें सामने आई हैं, ऑल्सो डिस्कस करेंगे कि अफगानिस्तान को लेकर Ajit Doval ने अपने एजेंडा को किस तरीके से पेश किया है। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Anirudh. यदि आप लोग मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। ऑल्सो बताना चाहूंगा कि Testbook आपके लिए लेकर आया है एक खास सेल, जिसमें कि आपको मेरे द्वारा बनाया हुआ जो UPSC current affairs prelims का Crash Course है वो अवेलेबल हो रहा है मात्र और मात्र ग्यारह सौ चार रुपए में फॉर अ एट मंथ सब्सक्रिप्शन। ये प्राइस आपको तभी मिलेगा अगर आप लोग मेरा Coupon Code Anirudh यूज करेंगे। इसमें दोस्तों आपको पिछले एक साल के सभी Current Affairs का कंटेंट अवेलेबल करवाया जाएगा for all the subjects along with the static content as well. Link is in the description, इसको चेकआउट करना बिल्कुल भी ना भूलें। ऑल राइट, सो जैसा कि मैंने आपको बताया, India के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं इन्होंने बायलेटरल टॉक्स को कंडक्ट किया Russia में जो एनएसए हैं निकोलाई पात्रुशेव, ये आप यहां पे देख पाएंगे, और ये जो मीटिंग थी ये इन्होंने मॉस्को में जाकर के करी थी। वेरी वेरी इंटरेस्टिंगली एक बहुत ही रेयर मीटिंग में एनएसए doval की meeting Russian president Vladimir Putin के साथ भी करी गई है। बल्कि इसमें यह तक कहा गया है कि रशियन प्रेसिडेंट ने एक पूरा भरा कमरा था ऑफिशियल्स का, उस भरे कमरे को खाली करवाया, ये कहते हुए कि मुझे भारत से जो एनएसए doval आए हैं उनसे अकेले में मुलाकात करनी है, कुछ हाई लेवल की सिक्योरिटी टॉक्स करनी है, इसलिए आप इस पूरे रूम को खाली कीजिए। तो Russian president Vladimir Putin last week made a very rare exception and summoned visiting Indian NSA Doval for a rare one hour one to one meeting to discuss global and bilateral issues. और यहां पर ये सारे के सारे मुद्दे सामने आए हैं। एनएसए doval ने अफगानिस्तान को लेकर अपना मुद्दा जो है उसको पेश किया। उन्होंने कहा कि जो अफगानिस्तान की टेरिटरी है वो ये इंश्योर करना चाहते हैं कि it does not become a source of radicalisation and terrorism, और बल्कि इन्होंने Pakistan को टारगेट करते हुए कहा कि that no country should be allowed to use the Afghanistan territory to export the terrorism. आप लोग जानते होंगे कि फिलहाल किस तरीके से Pakistan की ही मदद से अफगानिस्तान में तालिबान की सरकार बनी है और आज उसका जो हर्जाना है वो India को and in fact even Pakistan को भी पे करना पड़ रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं ये पूरी की पूरी गलती जो है वो Pakistan की है, जिसकी वजह से आज रीजनल टेंशन्स काफी ज्यादा बढ़ चुकी हैं। और यहीं पर इन्होंने बल्कि ये भी कहा that India will never abandon the people of Afghanistan, यानी कि India जो है वो ह्यूमैनिटेरियन एड अफगानिस्तान को देता रहेगा, चाहे वहां पे कोई भी सरकार क्यों ना हमें देखने को मिले। बदले में vladimir putin ने India के इस स्टांस को, doval जी के इस स्टांस को सपोर्ट किया है। इन्होंने भी कहा we are also worried about attempts to use the situation in Afghanistan to allow extra regional forces to expand और बिल्ड देयर इंफ्रास्ट्रक्चर। इन्होंने कहा कि ऑब्वियसली सिचुएशन इंप्रूव नहीं हो रही है, ह्यूमैनिटेरियन सिचुएशन वहां पर काफी ज्यादा खराब चल रही है। तो एक तरीके से Russia ने India के इस स्टैंड को यहां पे सपोर्ट किया है with respect to Afghanistan Pakistan situation, जो कि India के लिए अगेन अपने आप में एक काफी बड़ी डिप्लोमेटिक जीत है। बाय the way आपको बताना चाहूंगा कि India जिस दिन से अफगानिस्तान में तालिबान की सरकार आई है उस दिन से ही India की इकलौती डिमांड रही है कि अफगानिस्तान में जो सरकार होनी चाहिए वो इंक्लूसिव होनी चाहिए, वो रिप्रेजेंटेटिव होनी चाहिए। और ये कोई आज की डिमांड नहीं है, हम लोग शुरू से ही मांग कर रहे हैं। और बल्कि इस मौके पर भी Ajit Doval जी के द्वारा यही कहा गया है that the people of Afghanistan were among India's foremost priorities and इसीलिए हम लोग डिमांड करते हैं for an inclusive and a representative government. बल्कि इन्होंने ये भी कहा कि बहुत सारे टेरर ग्रुप्स हैं which includes Daesh, which includes Lashkar Taiba, which includes Jaish Mohammed, जो कि एफ पाक रीजन में एक्टिव हैं और हम चाहते हैं कि सिक्योरिटी कॉपरेशन को बढ़ाया जाए so that in terror groups के ऊपर शिकंजा कसा जाए। तो ये सारे के सारे ग्रुप्स आपको अगर नहीं मालूम तो बता दूं कि ये बेसिकली Pakistan से ऑपरेट करते हैं और जब से अफगानिस्तान में तालिबान आया है तब से इन्होंने अपना जो एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस है वो अफगानिस्तान में भी बढ़ा लिया है, जिसका अगेन जो ओवरऑल इंपैक्ट है वो India के ऊपर काफी ज्यादा पड़ रहा है। आप यहाँ पे देख पाएंगे India पहले भी इस चीज की मांग कर चुका है। India urge Afghanistan for all inclusive government at Moscow format consultations, ये डेवलपमेंट नवंबर 2022 की है। और उसके पिछले 2021 में भी India ने सेम चीज को लेकर कहा था कि हमें डेफिनेटली एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट की आवश्यकता चाहिए, क्योंकि India जो है वो फिलहाल तालिबान को रिकॉग्नाइज नहीं करती है, बल्कि India ने अपने जितने भी ऑफिशियल्स थे उसको तालिबान, उसको अफगानिस्तान से विड्रॉ कर लिया था इन अगस्त 2021, क्योंकि सिक्योरिटी कंसर्न्स आ चुके थे। पिछले साल हमने हमारी डिप्लोमेटिक प्रेजेंस को दोबारा से रीएस्टैब्लिश तो किया है, लेकिन अभी भी हम लोग वहां की तालिबान की सरकार को रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं। ओवरऑल मानना पड़ेगा कि दिल्ली की डिप्लोमेसी काफी ज्यादा कमेंडेबल है, क्योंकि अभी जो Ajit Doval की विजिट हुई है this is just before the G twenty meeting जो कि नई दिल्ली में होने वाली है। और जी ट्वेंटी की जो फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग है इसमें अगेन Russia के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं सर्गी लावरोव, ये भी आने वाले हैं। और ये कमेंडेबल इसलिए भी माना जा रहा है because just अगर आप देखें तो पिछले ही हफ्ते की बात है, India ने बेसिकली क्या किया था, Ajit Doval जो है वो यूएसए गए थे और यूएसए के एनएसए के साथ मुलाकात करी थी। वहां पर जाकर के India और यूएसए ने एक इनिशिएटिव को लॉन्च किया था। उसके जस्ट अगले दो तीन दिन के बाद Again NSA Doval ji चले गए यूके और फिर वहां पे उन्होंने वहां के एनएसए से मुलाकात करी और वहां पर भी उन्होंने अपने कंसर्न्स को शेयर किया। और एक्सपर्ट्स की माने तो कहा जा रहा है कि दिल्ली जो है वो एक बहुत ही टाइट रोप वॉक कर रहा है between Russia and the western countries. Russia इसलिए because Russia तो खुद Russia यूक्रेन वॉर में एक पार्टनर है और अगर वेस्ट की बात करें तो वो यूक्रेन को सपोर्ट करते हैं, लेकिन India ने दोनों ही जो यहाँ पे ग्रुपिंग्स हैं उनके साथ अपने रिलेशनशिप को फिलहाल बना के रखा हुआ है। देखते हैं क्या होता है, लेकिन अगेन पर्सनली स्पीकिंग ये काफी एक बड़ी बात है कि हम लोग इन सभी कंट्रीज के साथ आज की डेट में सब कुछ होने के बावजूद भी अच्छे रिलेशंस मेंटेन कर पा रहे हैं। जो भी नई डेवलपमेंट आएगी आपके सामने पेश करेंगे। आप लोग क्या सोचते हैं डेफिनेटली बताइए कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले फिर से बताना चाहूंगा कि अगर दोस्तों आप लोग 2023 के पेपर की तैयारी कर रहे हैं तो Prelims के current affairs crash course में एनरोल करना बिल्कुल ना भूलें। इसका जो फाइनल कॉस्ट पड़ेगा आपको that is only and only 1104 rupees अगर आप लोग मेरा कोड Anirudh यूज करते हैं। Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.